Kapil Sharma के popular comedy show the Kapil Sharma show 10 सितंबर से फिर से टीवी पर आने वाला है। खबरें थी कि इस बार कपिल के साथ शो में KrushnaAbhishek शामिल नहीं हो पाएंगे, लेकिन अब खबरें सामने आ रही हैं कि शो से एक और विकेट डाउन हो गई है। दरअसल बताया जा रहा है कि कपिल के शो से Chandan Prabhakar यानी कि शो के चहेते चंदू भी शो से बाहर हो गए हैं और इसकी वजह भी बताई गई है। Well, no doubt fans the Kapil Sharma show के आने वाले नए सीजन को लेकर काफी एक्साइटेड हैं। कपिल शर्मा शो में Chandan Prabhakar चंदू चाय वाले का किरदार निभाया करते थे, जिन्हें शो पर आए गेस्ट का ध्यान रखना होता था और उनका एंटरटेनमेंट भी करना होता था। लेकिन जैसे ही ये बात सामने आई कि वो शो का हिस्सा नहीं होंगे तो फैंस को ऐसा लगने लगा कि कहीं चंदन और कपिल की कोई अनबन तो नहीं हुई है। और अगर आप भी यही सोच रहे हैं तो आप गलत है। दरअसल पिंक विला की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं और कपिल और चंदन के बीच में कोई भी झगड़ा नहीं हुआ है। चंदन ने इस बात को जाहिर किया है कि शो छोड़ने के पीछे कोई खास वजह नहीं है, वो बस इससे ब्रेक चाहते हैं। दरअसल चंदन लगातार चंदू चाय वाले का किरदार निभाते निभाते थोड़े उब से गए हैं। चंदन ने कहा है कि वो ऑफिशियली कपिल के शो से आउट हो रहे हैं। वेल, आपको बता दें कि चंदन कपिल के ऑस्ट्रेलिया के टूर से भी बाहर थे। इस टूर पर कीकू शारदा, KrushnaAbhishek उनके साथ दिखाई दिए थे। वेल, सिर्फ इतना ही नहीं, चंदन the Kapil Sharma show के नए सीजन के प्रोमो में भी दिखाई दिए थे और इसी सीजन में उनके कैरेक्टर को अपग्रेड करके भी दिखाया गया था। उनकी पत्नी और उनके बच्चे को भी दिखाया गया था। ऐसे में चंदन का शो को गुड बाय कहना फैंस को जरा अटपटा सा लगा है। वहीं आपको बता दें कि KrushnaAbhishek और भारती सिंह ने भी कंफर्म किया है कि वो the Kapil Sharma show का हिस्सा नहीं होंगे। कृष्णा ने कंफर्म किया है कि वो मॉनेटरी एग्रीमेंट की वजह से ऐसा हो रहा है। वहीं भारती ने कहा है कि उनका बेबी है और उनके पास बाकी प्रोजेक्ट्स भी हैं, इसलिए वो शो का हिस्सा नहीं बन पा रही। लेकिन भारती का ये भी कहना है कि वो शो में बीच बीच में नजर आती रहेंगी। वेल, कपिल के नए सीजन की बात करें तो शो में कपिल शर्मा के अलावा अर्चना पूरन सिंह, सिद्धार्थ सागर, कीकू शारदा, सृष्टि रोडे, सुमोना चक्रवर्ती जैसे कई स्टार्स नजर आएंगे। वहीं शो के पहले एपिसोड के लिए अक्षय कुमार ऑलरेडी शूट कर चुके हैं। बाकी आपकी इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शुक्रिया।